अस्सलामुअलैकुम, welcome to maira ka kitchen. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं हाज़िर हुई हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ, जो कि मेरी अपनी क्रिएट की हुई रेसिपी है। आज हम बनाने जा रहे हैं brownies custard, जो कि बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। तो चलते हैं जी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले यहाँ पे आपने एक लीटर मिल्क लेना, एक किलो दूध ले लेना। यहाँ पे इलायची डालेंगे, एक से दो इलायची डाल देंगे और इसको हमने बॉईल कर लेना है। एक से दो बॉयल आने के बाद हम रेडी करेंगे कस्टर्ड। यहाँ पे हाफ कप आपने दूध लेना है और कस्टर्ड, मैंगो कस्टर्ड ले लें, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो कस्टर्ड ले लें। और इसको थ्री टेबल स्पून custard पाउडर में आपने हाफ कप दूध डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस तरीके से अच्छे से जब मिक्स हो जाए तो आपने थोड़ा-थोड़ा करके दूध में डालना है और आपने चम्मच हिलाते रहना है। चम्मच हिलाने से ये नीचे नहीं लगता। दस से पंद्रह मिनट आपने इसको लो फ्लेम पे कुक करना है और चम्मच हिलाते रहना है ताकि कस्टर्ड नीचे ना लगे। अब बॉयल आने लग गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे शुगर। शुगर आप अकॉर्डिंग टू your test भी ऐड कर सकते हैं और मैंने इसमें ऐड की थी फाइव टेबल स्पून। एक लीटर दूध में मैंने फाइव टेबल स्पून शुगर ऐड की है। अगर आप चीनी ज़्यादा खाते हैं तो आप ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कम खाते हैं तो कम भी ऐड कर सकते हैं। और मज़ीद इसको दस मिनट के लिए हमने कुक कर लेना है। इतना कुक करना है कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और ये थिक होने लग जाए। थिक होने का वेट करना है। अब ये बहुत अच्छे से थिक हो चुका है तो यहाँ पे जो हमने इलायची डाली थी, कार्डमम डाली थी, वो हमने निकाल लेनी। अगर आपके पास पाउडर हो तो आप पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, अगर इलायची है तो आप इसी तरह से वो भी ऐड कर सकते हैं। और इस पॉइंट पे आप जब ये थिक हो जाए तो आप इसको निकाल लेंगे, इजीली ये निकल जाएगी। Now it's almost done हो चुका है। साइड्स हम इसकी साफ़ कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको फ्लेम से फ्लेम ऑफ करेंगे और साइड पे रख के इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। और सेकंड प्रोसेस में हम चलते हैं ब्राउनीज़ बनाने की तरफ। यहाँ पे एक एग लेंगे, एक अंडा लेंगे, इसको अच्छे से आपने फेंट लेना है।
बीटर की मदद से भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑयल लेंगे टू टेबल स्पून। अगर बीटर नहीं है तो आराम से इससे बन जाता है, कोई मसला नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट बनता है। इसमें आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल सी ब्राउनी हम बनाएंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे वन कप मैदा, फ्लोर डालेंगे वन कप और कोको पाउडर ऐड करेंगे इसमें टू टेबल स्पून। यहाँ पे शुगर लेंगे, शुगर को पीस लिया था मैंने, हाफ कप शुगर ऐड करेंगे इसमें और वन टीस्पून आपने बेकिंग पाउडर ऐड करना है। उसके बाद आपने इसको मिक्स करना है और यहाँ पे दूध का इस्तेमाल करेंगे three tablespoon, two tablespoon मैंने इसमें डाल दिया, वन टेबल स्पून साइड पे रख दिया। लास्ट में वन टेबल स्पून डालेंगे। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और वन टेबल स्पून भी दूध डाल देंगे। Now batter बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है हमारा। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे आपने बेकिंग ट्रे ले लें, कप ले लें, उसको थोड़ा सा ग्रीस करना है और ऑयल से ग्रीस करने के बाद आपने हाफ कप बैटर, मतलब जिस तरह से हाफ हाफ में आपने इक्वली डाल देना है। स्पेस छोड़नी है ताकि जब वो फूलता है केक तो वो जगह लेता है। अब ये दोनों मैंने इसमें शिफ्ट कर दिए हैं और ऊपर से हम डालेंगे इसमें चॉकलेट चिप। अगर आपके पास चॉकलेट चिप नहीं है तो आप कोई भी नट्स इसमें ऐड कर सकते हैं, बादाम भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इन, हमने इनको बेक कर लिया है ओवन में पाँच मिनट के लिए। बेक करने के बाद अब हमने इनको निकाला है। बहुत ही जल्दी ये बेक हो जाएंगे ओवन में। पाँच मिनट के लिए जस्ट मैंने इनको बेक किया है। उसके बाद हमने इनको निकाल लिया। अब हम इनको दरमियान से कट लगा लेंगे, दो पीसेस में डिवाइड कर देंगे इस तरीके से। और यहाँ पे हमने मलाई लेनी है जो कि रेगुलर दूध के ऊपर आप उतारते हैं, वो ले के इसको अच्छे से फेंट लेंगे। तकरीबन एक कप आपने मलाई का इस्तेमाल करना है। अब हम अपने यहाँ पे सर्विंग ट्रे लेने हैं। ट्रे में आपने इस तरीके से जो brownies रेडी की हैं उनको असेंबल कर देना है। और ये जो हमने मलाई का मिक्सचर तैयार किया था, उसको पतला किया था, वो हमने एक लेयर इसको अच्छे से दे देनी है।
उसके बाद आपके पास कोई भी फ्रूट हो आपने वो ऐड कर देना। मेरे पास सेब पड़ा हुआ था, मैंने सेब ऐड कर दिया। और लास्ट में जो कस्टर्ड हमने ठंडा करके रखा था वो हम ऐड करेंगे। याद रहे कस्टर्ड आपका ठंडा होना चाहिए, गरम गरम आपने इस पर नहीं ऐड करना। अच्छे से इसको फैला देंगे। कस्टर्ड की थोड़ी सी मोटी सी लेयर देनी है आपने, ज़्यादा कस्टर्ड डालना है। और ऊपर से हम इस पर चॉकलेट चिप ऐड कर देंगे। अगर आपके पास चॉकलेट चिप नहीं है तो आप कोई भी नट्स ऐड कर सकते हैं। बादाम ऐड कर दें, पिस्ता ऐड कर लें, नारियल ऐड कर लें, whatever you have just use it. Now it's almost done. बहुत ही मज़े का डिज़र्ट हमारा रेडी हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक देना मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।